नमस्कार जी, आ गई दिवाली। हैप्पी दिवाली। दिवाली शुभ हो, शुभ लाभ हो, रिद्धि सिद्धि हो, सभी कामनाएं पूर्ण हो आपकी और मेरी। शुरुआत मुझसे हो। अच्छा सोचे अच्छा हो, कर भला तो हो भला, जो मन चंगा तो कटौती में गंगा। <laughs> होता है। अब मैं आपसे कुछ कहूँ दिल की बात, जब भगवान की पूजा करने का दिल हो, पतिदेव घर आ चुके हो, परिवार सारा साथ में हो, लगे this is the right time, सूर्य हल्का सा अस्त हो रहा हो, आप बस सारा परिवार मिलकर पूजा कर दे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात बता दूं, फिर मैं बाद में भूल ना जाऊं, लक्ष्मी पूजा में कभी भी हाथ नहीं जोड़ते। अगर आप हाथ जोड़ेंगे तो लक्ष्मी चली जाएंगी। ऐसे कर कर पूजा कीजिए, ठीक है। अगर आप लक्ष्मी जी की आरती भी कर रहे हैं तो आरती भी ऐसे कीजिए, लेकिन हाथ मत जोड़िए। हाथ जोड़ने का मतलब हम किसी को, कोई हमारे घर आता है या जा रहा होता है तो हम कहते हैं ना नमस्कार, मतलब भैया आप जाओ। अगर आप हाथ जोड़ेंगे लक्ष्मी पूजा में तो लक्ष्मी जी चली जाएंगी। मैं सीधा शाम पर आ गई, चलिए वापस रिवर्स करते हैं और सुबह पर आते हैं। सुबह सुबह उठिए, तरोताज़ा अपनी हथेलियों को मलिए, देखिए, चूमिए, चेहरे पर रगड़िए और भगवान का शुक्रिया अदा कीजिए और कहिए लक्ष्मी माँ आज बरस कर बस ऊपर से नीचे आ जा मेरे पास और टिक जा मेरे घर में। सबसे पहले खुश होके सब सब घर के बड़े बुजुर्गों के पाँव छुइए, घर का मुख्य दरवाज़ा खोलिए, उसमें एक लोटा पानी डालिए, उसमें थोड़ी हल्दी और कुमकुम भी डाल लीजिएगा और घर में सुगंधित अगरबत्ती चारों तरफ लगा दीजिए। तेज़ आवाज़ में भगवान के भजन चला दीजिए, मजाक थोड़ी है, दिवाली है। उसके बाद सबसे पहले नौ किलो गेहूं लेकर घर का कोई भी एक बड़ा मुखिया, सब लोग उस गेहूं में हाथ घुमा दें, इस तरह से हाथ घुमाएं। हाथ घुमाकर एक शख्स घर का कोई भी नौ किलो गेहूं ले जाके मंदिर में रख दे, सबको जाने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर से पहले दान जाए, चूल्हा भी बाद में जले, पहले गेहूं मंदिर में दान कर कर आएँ। उसके बाद आप कोशिश करें कि आपके घर के आसपास अगर आपको घोड़ा मिल जाए तो चने की दाल खिलाकर आएँ, अगर हाथी मिल जाए तो उसे गन्ना और केला खिलाकर आएँ। और गन्ना और केला जब आप हाथी को खिला रहे हो तो मन में ये कामना करें कि आप प्लीज़ लक्ष्मी जी को लेकर मेरे घर आना। देखिए, अगर आपको कहीं बाहर जाना होता है तो सबसे पहले गाड़ी में पेट्रोल डलवाते हो ना, बाइक में पेट्रोल डलवाते हो, कैसे जाऊंगा ये सोचते हो ना, वाहन चाहिए ना। तो अगर आप सुबह ही जाकर वाहन को आमंत्रित कर कर आ जाएंगे, वाह बल्ले बल्ले, फिर तो क्या कोई रोक ही नहीं सकता। फिर घर वापस लौट कर आइए, फूलों से, बेलों से और आम के पत्तों से, अशोक के पत्तों से घर को सजाना शुरू कीजिए। मंदिर को पूरा साफ सुथरा कीजिए। मंदिर में एक सुंदर सा लाल कपड़ा बिछाइए, चौकी रखिए, उस चौकी के ऊपर चांदी की एक प्लेट रखिए, लक्ष्मी जी को रखिए, गणेश जी को रखिए, कुबेर जी को रखिए, सरस्वती जी को भी रखिए। बिना सरस्वती के ज्ञान के लक्ष्मी कभी नहीं आती। तो इस बार जब आप लक्ष्मी खरीदने जाएं तो माँ सरस्वती को ज़रूर खरीदें, ठीक है।